Hello दोस्तों, Monu Tutorials Academy में आपका स्वागत है। सो, आज का जो हमारा topic है lymphatic system है। सो, फाइनली आज हम lymphatic system पढ़ने वाले हैं। lymphatic system जो है हमारा topic बहुत ही अच्छा topic है, इसमें से काफ़ी क्वेश्चंस जो है काफ़ी मार्क्स गेन होते हैं, ठीक है। सो, इसे आप अच्छे से पढ़िएगा, अच्छे से समझिएगा, video को लास्ट तक देखना है आपको, और चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा आप, और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स को, और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैक्सिमम जो 82% स्टूडेंट्स हैं वो video को देख लेते हैं और कंटिन्यू देखते भी हैं और सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। सो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको video की अपडेशन मिलती रहे, ठीक है फ्रेंड्स। सो हम lymphatic system start करते हैं। सो फर्स्ट हमारे इसके अंदर इम्यूनिटी आती है। सो बेसिकली क्या है फ्रेंड्स, जो हमारा lymphatic system है, जो लिम्फेटिक कैपिलरी है, इसके अंदर जो lymph सेल्स हैं वो मूव करती हैं, ठीक है। सो बेसिकली क्या है, ये हमारी इम्यूनिटी में किस तरह इन्वॉल्व है, जो ability to resist infection to disease through activation of the specific defence, ठीक है। जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल्स हमारी बॉडी में एंटर करती है, ठीक है, वो बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, वायरस भी हो सकती है, ठीक है, तो क्या करते हैं हमारी बॉडी के अगेंस्ट ये क्या करता है, एक डिफेंस का काम करता है। जैसे बॉर्डर पर आर्मीज डिफेंस के लिए खड़ी होती हैं, वैसे ही सेम जो हमारा ये lymphatic system है ये हमें फॉरेन पार्टिकल से डिफेंस करता है, ठीक है। उस टाइम ये एक्टिव हो जाता है हमारी बॉडी में। The defences can be found in the lymphatic system, ठीक है। दे डिफेंसेस मतलब क्या है, these defences can be found in lymphatic system. जो ये डिफेंस है कहाँ फाउंड होता है, हमारा lymphatic system के अंदर फाउंड होता है, ठीक है फ्रेंड्स। lymphatic system definitions क्या है इसकी, पैथोजेंस होते हैं इसके अंदर, lymphatic system होता है। पैथोजेंस क्या है, ऑर्गेनिजम्स डैश कॉजेज डिजीज, जो डिजीज कॉज करते हैं जो ऑर्गेनिजम्स उसे हम पैथोजेंस कहते हैं, ठीक है। क्योंकि हमारे बॉडी में जो जो बैक्टीरियाज हो गए, वायरस हो गए, अगर वो डिजीज कॉज कर रहे हैं that is called pathogens, ठीक है। Lymphatic system, cells, tissue and organs that play a central role in the body defence against pathogens. जो lymphatic system है, मैंने भी फ्रेंड्स बताया इम्यूनिटी में भी वर्क करता है। ये क्या करता है, ये इसका रोल होता है, इसके सेल्स और ह्यूमन बॉडी जो ऑर्गन्स होती हैं ये इसको सेंट्रल रोल में, इसका सेंट्रल रोल होता है और डिफेंस करता है पैथोजन से। क्योंकि जो पैथोजेंस होते हैं, बैक्टीरिया वायरस जो होते हैं, हमारे ऑर्गन्स पे, हमारे सेल्स पे, हमारे टिश्यूज़ पे ज़्यादा इफेक्ट करते हैं, ठीक है। इसमें कौन कौन से सेल्स है, टिश्यूज़ है और ऑर्गन्स है। ये जो सेंट्रल रोल है, जो हमारी बॉडी का सेंट्रल पार्ट है, इसका क्या करते हैं इसमें ये डिफेंस करता है अगेंस्ट किसके, पैथोजन से। पैथोजेंस क्या है, जो ऑर्गेनिजम्स जो है वो डिजीज कॉज करते हैं, that is called pathogens, ठीक है। Lymphatic system consist of vessels, lymphatics, ठीक है। lymphatic system vessels कंटेन करता है जिसको हम लिम्फैटिक्स कहते हैं, ठीक है।
Filled in the lymph connected to lymphatic organs, ठीक है। ये क्या करता है, lymphatic system के अंदर जो lymphatic vessels होती हैं उसमें lymph फ्लो करता है। lymph एक लिक्विड है, ठीक है, वो क्या करता है, उसमें फ्लो करता है टू लिम्फेटिक ऑर्गन्स, ठीक है, connected to lymphatic organs. So friends, अब हम पढ़ेंगे functions of lymphatic system. Functions of lymphatic system से पहले हम उसका एक डायग्राम देखना चाहेंगे कि lymphatic system का एक्चुअल में डायग्राम क्या होता है। सो फ्रेंड्स, अगर आप देखेंगे इस डायग्राम में तो यहाँ पर वेनस सिस्टम है एंड इधर आर्टेरियल सिस्टम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे हार्ट है, ठीक है, ये हार्ट है यहाँ पर, एंड यहाँ पर जो है हार्ट से जो कनेक्टेड है यहाँ पे लिम्फेटिक डक्ट है, lymph ट्रंक है, lymph नोड है। lymph नोड आप देख सकते हैं यहाँ पे बना हुआ है lymph नोड, ठीक है। यहाँ पर ये पूरा lymphatic system बना हुआ है जो क्या करता है, यहाँ पर ब्लड कैपिलरीज जो है इसके ब्लड कैपिलरीज के जस्ट उसके बगल बगल में ये अटैच होता है। जैसे सपोज कीजिए ये ब्लड कैपिलरीज इधर जा रही हैं, ये आप देख सकते हैं ब्लड कैपिलरीज है, जस्ट इसके बगल में ही ये लिम्फेटिक जो कैपिलरीज हैं, वेसल्स हैं, ये मूव करती हैं। काफ़ी थिन होती हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं जो ब्लड कैपिलरीज के अकॉर्डिंग जो हमारे लिम्फेटिक कैपिलरीज हैं वो काफ़ी थिन है, ठीक है। तो ये इसके साथ ही अटैच्ड होती हैं। सो आप देख सकते हैं लिम्फेटिक कलेक्टिंग वेसल्स है विद वेल्व्स, ठीक है। लिम्फेटिक कैपिलरीज यहाँ पे अटैच्ड है, ये वेल्व्स होती हैं इसमें, ठीक है, जिसके अकॉर्डिंग क्या होता है, इसमें फ्लो करती है लिम्फ्स। अब अगर हम functions of the lymphatic system की बात करें तो फर्स्ट आता है lymphocyte attacks invading organs, abnormal cells, foreign proteins, ठीक है। जो lymphocytes होती हैं, lymphocytes हमारे जो सेल्स हैं वो बेसिकली किस पे अटैक करेंगी, जो फॉरेन प्रोटीन्स होंगी, यानी जो बाहर से कोई भी डिजीज सेल या फिर कोई एबनॉर्मल सेल्स एंटर हुई हैं बॉडी के अंदर, उसके अगेंस्ट हमें डिफेंस करेगी, ठीक है। मेंटेन ब्लड वॉल्यूम, जो ब्लड वॉल्यूम को है उसको भी मेंटेन करते के रखती है हमारा lymphatic system, ठीक है। Maintain fluid balance in tissue, tissue के अंदर जो फ्लूइड बैलेंस है उसको मेंटेन करके रखती है। Absorb fats from a small intestine, जो स्मॉल इंटेस्टाइन में हमारे जो थोड़े फैट्स, फैट्स होते हैं उसको क्या करती है, उसे एब्जॉर्ब कर लेती है ताकि एक्स्ट्रा फैट वहाँ पर ए-, एक जगह इकट्ठी ना हो, ठीक है। Defence against micro organisms and foreign substances, ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और फॉरेन सब्सटेंसेस से हमें डिफेंड करके रखती है, ठीक है। कैसे? क्योंकि फॉरेन पार्टिकल्स क्या होते हैं, बैक्टीरिया वायरसेस हो सकते हैं जो हमारी बॉडी को हार्म कर सकते हैं, हमारे ऑर्गन्स, हमारे सेल्स, हमारे टिश्यू को भी हार्म कर सकती है, उससे हमें डिफेंस करके रखती है, ठीक। सो जो lymphatic system है basically returns large molecules to the blood, इसमें भी इसका रोल है। कैसे? सो 25 to 50% of blood proteins leak out the capillaries each day. जो 25 टू 50% है जो ब्लड प्रोटीन है वो लीक आउट होता है कैपिलरी से हर दिन, ठीक है। So they can not get back into capillary. जो लीक हो रही है प्रोटीन्स ब्लड कैपिलरी से, वो क्या करती है, वो वापस कैपिलरी में नहीं जाती। So instant lymphatic capillaries pick them the and return then to the blood. So क्या करते हैं इसे, lymphatic system किस चीज़ में हेल्प करती है? जो प्रोटीन्स, ब्लड प्रोटीन्स जो है लीक आउट हो रही है वो क्या करती है, उसे एब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक है, पिक कर लेती है और क्या करती है, उसे वापस ब्लड में मिक्स कर देती है, ठीक है। If lymphatic are block blood proteins decrease leading to fluid. अगर लिम्फेटिक क्या है, जो प्रोटीन्स है उसको एब्जॉर्ब करना बंद कर देगी तो क्या होगा, जो ब्लड प्रोटीन है उसकी जो वैल्यू है उसके अंदर डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है। इम्बैलेंस इन बॉडी, मतलब बॉडी को इम्बैलेंस करके रखती है, इससे बॉडी इम्बैलेंस हो जाएगा। सो फ्रेंड्स क्या होगा, अगर lymphatic system जो है वो ब्लॉक हो जाती है, प्रोटीन्स क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा लीड करना, ठीक है, फ्लूइड के अंदर। सो, अगर प्रोटीन्स जो lymph है, ठीक है, उससे क्या होगा, इम्बैलेंस हो जाएगी बॉडी, ठीक है। अगर फ्रेंड्स अगर फूड फ्लूइड जो है वो इम्बैलेंस हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो इससे हमारी बॉडी भी इम्बैलेंस हो जाएगी, ठीक है। एब्जॉर्ब एंड ट्रांसपोर्ट फैट्स, यानी फैट्स को एब्जॉर्ब करना और उसे ट्रांसपोर्ट करना, that is ये भी lymphatic system का एक फंक्शन है, ठीक है। Special lymphatic capillaries is villi of small intestine absorb all lipids and fat soluble vitamins from digest food, bypasses liver mucus goes strength in the adipose tissue, ठीक है। सो एब्जॉर्प्शन का क्या काम होता है lymphatic system का, जो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन है उसमें ना विलाई शेप होती है। जैसे आप देखेंगे कि ये हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है, मैंने जस्ट यहाँ पर इसकी एक स्मॉल इंटेस्टाइन का ट्रैक बनाया है, ठीक है। इन स्मॉल इंटेस्टाइन की जो देखेंगे यहाँ पर इसके अंदर छोटी छोटी विलाई होती है। विलाई क्या होती है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। ये जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है ना, ये क्या करती है, वाटर को एब्जॉर्ब करती है। तो यहाँ पर क्या होता है, लिपिड्स होती हैं, फैट्स होते हैं, विटामिन्स होती हैं, उसे भी एब्जॉर्ब करना होता है। सो, क्या है, यहाँ पर जो हमारा lymphatic system है ये क्या करता है, किसमें हेल्प करता है, जो लिम्फेटिक कैपिलरीज होती हैं, विलाई होती है, ये स्मॉल इंटेस्टाइन से क्या क्या एब्जॉर्ब करते हैं, lipid, fat soluble vitamins and digestive food, bypasses liver mucus strength adipose tissue. ये क्या करती है, उसको एब्जॉर्ब करने में हेल्प करती है। haemopoiesis फ्रेंड्स हमने पढ़ाया था, ये topic आपको क्लियर हो गया होगा। haemopoiesis जो सेल्स होती है उसमें सेल्स प्रोडक्शन होती है, ठीक है। तो यहाँ पर haemopoiesis का क्या फंक्शन है lymphatic system में, Some WBCs, lymphocytes, monocytes are made in lymphatic tissues, not in bone marrow. Main supply to lymphocytes. So friends क्या फंक्शन है यहाँ पे हेमेटोपोइसिस का? हेमेटोपोइसिस जो haemopoiesis है यहाँ पर जो क्या होता है, जो डब्ल्यूबीसीज होती हैं बेसिकली क्या है यहाँ पर एक लिम्फेटिक टिश्यूज में ही वो बनती हैं। ये बोन मैरो के अंदर जो डब्ल्यूबीसी बनती है that is different और that is different, ठीक है, दोनों डिफरेंट डिफरेंट है। तो यहाँ पर भी कुछ डब्ल्यू डब्ल्यूबीसीज का प्रोडक्शन होता है जिसे हम lymphocytes कहते हैं और मोनोसाइट कहते हैं। ये क्या करती है, बॉडी डिफेंस में हेल्प करती है, यानी कोई फॉरेन पार्टिकल एंटर होता है तो ये क्या करती है, एक्टिव हो जाती है, ठीक है। बॉडी डिफेंस इम्यूनिटी, अब ये जो है हमारे lymphatic system बॉडी डिफेंस और इम्यूनिटी में कैसे वर्क करती है, जो lymphoid tissue is an important component of the immune system. ये क्या करता है, जो लिम्फॉइड टिश्यू है ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है हमारे इम्यून सिस्टम के अंदर for a diffusion surveillance defence to all the body tissue and organs. क्या करता है, ऑल जो बॉडी टिश्यूज है, सेल्स है, ऑर्गन्स है, उसको डिफेंस करता है फॉरेन पार्टिकल से। The major role of W B Cs in the body defence, सबसे ज़्यादा मेजर रोल किसका है, वाइट ब्लड सेल का है हमारी बॉडी के अंदर। So lymphatic system screen body fluids and removes pathogens and damage cells. तो lymphatic system क्या करता है, स्क्रीन करता है बॉडी फ्लूइड को और रिमूव करता है पैथोजेंस को और डैमेज सेल्स को, क्योंकि डैमेज सेल्स भी हमारी बॉडी में क्या है, हार्म कॉज करती है, ठीक है। अब आता है lymphatic vessels. जो lymphatic vessels है इसके अंदर है lymphatic capillaries. Lymphatic capillary, capillaries originate in tissue as tiny blinded ended sacs like side side by side within blood capillaries. तो क्या है फ्रेंड्स, जो ब्लड कैपिलरीज होती है, मैंने आपको बताया जो ब्लड कैपिलरीज होंगे, सपोज कीजिए आपकी ब्लड कैपिलरीज है, ठीक है, ये मूव कर रही है ऐसे। सो जो ये ब्लड कैपिलरीज है फ्रेंड्स, इसके आसपास ही क्या होगी, ये प्रेजेंट होगी, ठीक है। सपोज कीजिए ये लिम्फेटिक है, लिम्फेटिक कैपिलरीज, तो ये हो गई हमारी ब्लड कैपिलरीज और ये हो गई हमारी लिम्फेटिक कैपिलरीज, ठीक है। सो क्या होती है, ये इसके साथ साथ होती है। Single layer of endothelial cells like blood capillaries, lymph transport, ठीक है। जो हमारे लिम्फेटिक कैपिलरीज है, ठीक है, lymphatic कैपिलरीज, इसके अंदर क्या फ्लो होता है, lymph ट्रांसपोर्ट होता है इसके अंदर, ठीक है, lymph फ्लूइड ट्रांसफर होता है, ये एक फ्लूइड का नाम है। आप पढ़ रहे हैं flow of lymph. Lymph किस तरह से फ्लो करता है lymphatic कैपिलरीज के अंदर। Fluid pressure is lymphatic system is very low as in vein. Vein में क्या है, जो ब्लड का प्रेशर होता है वो काफ़ी हाई होता है, ठीक है, लेकिन जो बेसिकली lymphatic system है उसके अंदर जो फ्लूइड फ्लो हो रहा है, जो lymph फ्लूइड है वो काफ़ी वेरी लो उसमें जो प्रेशर में होता है वो फ्लो करता है, ठीक है। Vessels contract rhythmically directions of flow in maintain by one way valves. क्या होते हैं ये, क्या होते हैं, सिर्फ वन वे वेल्व्स होते हैं, टू वे नहीं होती हैं, ठीक है। अब आता है हमारा lymph circulation. Lymph किस तरह से सर्कुलेट होता है बॉडी के अंदर। सो फ्रेंड्स, अगर हम lymph circulation की बात करें तो lymph vessels are thin walled. जो lymph vessels होती है थिन होती है, मैंने आपको बताया पतली होती है उसकी layer. And valve structure and carry lymph. ये क्या करता है, जो lymph vessels होती है वो lymph कैरी करता है fluid. Lymph is not under pressure and in the pulled in the passive fashions, ठीक है। ये क्या करता है, ये बहुत लो प्रेशर में होता है और लिक्विड ही कंटिन्यूसली फ्लो करता है।
Fluid that looks vascular system is a return to general circulation via lymphatic vessels. ठीक है, ये जो फ्लूइड होते हैं बेसिकली ये, अ, लीक होता है और जो वस्कुलर सिस्टम है ये वापस रिटर्न हो जाता है सर्कुलर में, जिसे हम lymphatic vessels भी कहते हैं। ठीक है, lymph return to the excess fluid filter from the blood vessels capillaries. जो lymph है रिटर्न्स हो जाता है और क्या करता है, फिल्टर होता है ब्लड वेसल्स कैपिलरीज के through, as well as the protein that leak out the blood vessels capillaries. ठीक है, अगर ब्लड वेसल्स जो मैंने आपको बताया जो प्रोटीन्स होते हैं बेसिकली ब्लड प्रोटीन्स होती हैं वो क्या करती हैं, जब लीक हो जाती हैं तो lymph, lymphatic system क्या है, लिम्फेटिक कैपिलरीज उसे पिक कर लेती हैं। ठीक है, और क्या करती हैं, उसे वापस circulation में ऐड कर देती है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे lymph nodes क्या है, lymph nodes also called lymph glands. Lymph glands का जो उसे हम lymph ग्लैंड्स भी कहते हैं lymph nodes को। सो ओवल शेप का होता है ये, vary, vary in size from the pin head और लीमा बिन। क्या करता है, पिन हेड होता है, लीमा बिन शेप का होता है हमारा lymph nodes. ठीक है फ्रेंड्स, EDEMA डिजीज तो आपने पढ़ा होगा, ये any disruptions of the lymphatic flow can lead to oedema. अगर कोई भी लिम्फेटिक फ्लो में डिस्टर्बेंस हो रही है, ठीक है, डिस्ट्रप्शंस हो रहे हैं, तो क्या कॉज करता है, EDEMA कॉज करता है। Excessive accumulation of interstitial fluid results from the injury, inflammation, surgery of parasitic infection as elephantiasis. ठीक है, इसमें क्या होता है, जो एक्यूमुलेशन होती है, ठीक है, lymph की, तो इसमें क्या होती है, जो रिजल्ट होता है उसमें इंजरी भी के भी चांसेस हो सकते हैं, इन्फ्लामेशन के भी चांसेस हो सकते हैं, सर्जरी के भी चांसेस होते हैं, सर्जरी में भी के केस में हो सकता है EDEMA, इंजरी के केस में भी हो सकता है। पैरासाइटिक इन्फेक्शन इन्फेंटियासिस हुआ है, एलिफेंटियासिस आप जानते हैं इस कंडीशन को, उस केस में भी हो सकता है। फ्रेंड्स अभी ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं, ये आप पैर के देख रहे हैं कि ये कैसे एलिफेंटियासिस कॉजेज है। आप देख सकते हैं कितना ही ज़्यादा भयानक डिजीज़ है ये। जो एलिफेंटियासिस है बेसिकली कैसे कॉज होता है मैं आपको बताऊंगी, किस चीज़ से कॉज होता है, कैसे होता है। आप ये डायग्राम देख सकते हैं, ये दो फुट है, पैर है, आप ये डायग्राम भी देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये भी एलिफेंटियासिस का केस है। ठीक है, ये दो केसेस आपके सामने रखे हुए हैं कि किस तरह से एलिफेंटियासिस कॉज होता है। EDEMA से पैरासाइटिक इन्फेक्शन है, ये एक पैरासाइट से, जस्ट एक पैरासाइट से ये इन्फेक्शन होता है। ठीक है, सो अब हम पढ़ेंगे friends elephantiasis, a tropical disease cause by lymphatic obstructions. ठीक है, जब लिम्फेटिक ऑब्स्ट्रक्शंस होता है बॉडी के अंदर तब क्या होता है कि एलिफेंटियासिस कॉज होता है। ठीक है, Victim is bitten by a mosquito infected with a roundworm known as filarial worm. ठीक है, फिलारियल वॉर्म होती है जो एक पैरासाइटिक इन्फेक्शन है। अभी जो मैंने आपको दिखाया, जिसका पैर दिखाया, that is victim, एक ऐसा इन्फेक्टेड पीपल है जो बिटन है किसने काटा है उसको? मॉस्क्यूटो, इन्फेक्टेड मॉस्क्यूटो ने काटा है, that is called filarial worm, ठीक है। इसे हम फिलारियल वॉर्म भी कह सकते हैं। ये एक राउंड वॉर्म है जो कॉज करता है, जो फुट में है कहीं भी है, अगर उसने कहीं बिटन किया, बाइट किया है तो वहाँ पर स्वेलिंग हो जाती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में स्वेलिंग हो जाती है, ठीक है। Elephantiasis. The resulting edema lead to fibrosis of elephant like thickening of the skin. Skin इतना ज़्यादा थिक हो जाता है कि ये एक एलिफेंट की तरह दिखने लगता है, ठीक है, वो इतना ज़्यादा मोटा हो जाता है। सो फ्रेंड्स, ये था एलिफेंटियासिस, ठीक है। lymphatic system हमारा बहुत ही अच्छा topic है, इसको आप जितना ज़्यादा समझना चाहें उतना समझ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। हमारा ये topic यहीं पे फिनिश होता है lymphatic system. सो मिलते हैं हम नेक्स्ट video में।